नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Realme का कोई भी डिवाइस है, आप व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर इन जैसे एप्लीकेशन के ऊपर आप app lock कैसे लगा सकते हैं, यानी कि एप्लीकेशन के ऊपर लॉक कैसे लगा सकते हैं। बहुत सारे लोग गलती क्या करते हैं कि ऐप स्टोर में जाते हैं और वहां से app lock app lock करके कोई एप्लीकेशन डाल लेते हैं और उससे लगाते हैं, जबकि उनको पता ही नहीं होता है कि उनके फ़ोन में पहले से ही एक app lock दिया हुआ है और आप उसी के माध्यम से लगाइए, क्योंकि ये जो app lock दिया हुआ है ना आपके फ़ोन में, ये आपके यूआई को लॉक करता है। यानी कि इस app lock को ओपन करने के लिए आपके मोबाइल को रीसेट करना होगा, हार्ड रीसेट करना होगा। हार्ड रीसेट करने का मतलब है कि इसके साथ ही आपका डेटा भी डिलीट हो जाएगा। लेकिन अगर आप जा कर के प्ले स्टोर से किसी app lock को इंस्टॉल कर लेते हो और वो लगा देते हो, अगर मैं उस ऐप को अनइंस्टॉल कर दूं जो बाहर से आपने इंस्टॉल कर रखा है, तो आपका जो भी प्रोडक्शन होगा, जितने भी ऐप के ऊपर आपने लगा रखा होगा, वो आपका app lock रिमूव हो जाएगा। ओके, तो सबसे बढ़िया तरीका होता है कि आप अपने सिस्टम के द्वारा दिया गया app lock को यूज करें। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना है कि आपको जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है app lock. ओके, तो मैंने app lock डाल दिया है लेकिन आया नहीं, तो मैं थोड़ा सा ऐप करके सिर्फ डाल के देख लेता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं ऐप डालने से app lock आ गया। अब यहाँ पे आपको app lock का ऑप्शन देखने को मिलता है। app lock पे आपको क्लिक करना है, सेट पासवर्ड पे क्लिक करना है, अदर इंक्रिप्शन मेथड पे जाना है, पैटर्न लगाना चाहते हैं पैटर्न पे क्लिक कीजिए, अगर 4 डिजिट लगाना चाहते हैं तो 4 डिजिट पे क्लिक कीजिए। मैं पैटर्न लगाना पसंद करता हूं तो मैंने यहाँ पे पैटर्न ड्रॉ कर दिया है। आपको सिमिलर वापस से एक पैटर्न ड्रॉ करना है और यहाँ पे आपको अपना क्वेश्चन सेलेक्ट करना है, ताकि आप जब भूल जाते हो लॉक तो आप किस तरह से कर सकते हो। तो कोई भी एक क्वेश्चन आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो और यहाँ पे कोई भी आंसर दे सकते हो। तो मैं यहाँ पे आ, ऐसे सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं कुछ भी डाल दूँगा, जैसे कि आंसर में। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे आ, सेट रिकवरी ईमेल एड्रेस डालना मत भूलिएगा, हमेशा याद रखिएगा सेट रिकवरी ईमेल एड्रेस आपको डाल लेना चाहिए। तो जो भी होगा at the rate Gmail dot com आप डाल दीजिएगा और आपको एसोसिएटेड अकाउंट जो दिख रहा है इसको चेकमार्क नहीं करना है। इसके बाद आपको डन कर देना है। डन करने के बाद आपके सामने लिस्ट आ जाएंगी। तो आपको तीन चार चीज़ें बता देता हूँ कौन कौन से ऐसे ऐप होते हैं जिन पे आप app lock ज़रूर लगाइए। सबसे पहला सेटिंग, तो आप यहाँ पे ढूंढिए और ढूंढने के बाद आपको सेटिंग दिखाई देगा, सेटिंग को ज़रूर लॉक कीजिए। इसके बाद स्क्रॉल डाउन कीजिए और प्ले स्टोर के ऑप्शन पे ज़रूर आप लॉक लगाइए। तो मैं यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करता हूँ और प्ले स्टोर के ऑप्शन पे मार्क कर देता हूँ। तो यहाँ पे दो पे मैंने लगा दिया है, बाकी आप अपने हिसाब से देख लो किस पे लगाना चाहिए किस पे नहीं। और एक जीमेल को बोल रहा हूँ और एक आपके मैसेज को बोल रहा हूँ और दूसरा बोल रहा हूँ आपके ब्राउज़र को। ओके, और एक क्रोम को। तो ये तो मैंने अपने तरफ से सजेस्ट कर दिया आपको, बाकी अपने हिसाब से आप लॉक लगा सकते हैं। इसके बाद आप लॉक 10 पे क्लिक कर दीजिए, क्योंकि 10 ही एप्लीकेशन मैंने सेलेक्ट किया था तो 10 पे लॉक लग चुके हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपको बहुत सारे एप्लीकेशन दिख रहे हैं जो लॉक हैं, जो नहीं लॉक हैं। अगर आपको ये देखना है कि सिर्फ वो एप्लीकेशन दिखे जिस पे मैंने लॉक लगा रखा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इतने सारे एप्लीकेशन पे आपने लॉक लगाया है। अगर आपको कोई चेंजिंग वेंजिंग करनी है तो यहाँ पे क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे change privacy password and setting का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको पासवर्ड ड्रॉ करना होगा। ड्रॉ करने के बाद आप यहाँ से पासवर्ड वासवर्ड चेंज कर सकते हैं, ओके। और इसमें बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे कि प्राइवेट स्पेस होता है, किड स्पेस होता है, तो इसके रिगार्डिंग भी वीडियो बना रखा, तो आप चैनल पर विजिट करके देख लीजिएगा। I hope कि आपको वीडियो पसंद आए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।